So hello and welcome, आप सभी का स्वागत है another episode of this chat show ask the expert. दोस्तों आज शुक्रवार है और आज भी सुबह 11 बजे मैं Subhashish Sarkar from Kolkata SHPL education department से और मुंबई से मिस रिद्धि शाह जी जो सीनियर न्यूट्रिशनिस्ट है सर्वश्री के, हम दोनों मिलके आ गए हैं आप लोगों के पास आपके सवालों का जवाब देने के लिए। जी हाँ दोस्तों, ये जो चैट शो है इसका हम लोगों ने शुरुआत किया था इस अप्रैल महीने में और बेहद आप लोगों ने सपोर्ट किया, बहुत ही आप लोगों ने उत्साह दिया, हम लोगों को अनुप्रेरणा दिया, जिनके बदौलत आज आ, मतलब बहुत सारे लोगों तक हम लोग पहुँच पा रहे हैं अपने सॉल्यूशंस के द्वारा। सो, स्वागत करते हैं आप सभी का। उसी के साथ मुंबई से हैं हमारे senior nutritionist miss Riddhi Shah ji. Riddhi ma'am, good morning.
Good morning sir and welcome सभी को। And it's a pleasure to be on board, uh, on such a nice, uh, show because बहुत लोगों को हेल्प मिलती है इसके जरिए एंड वो, वो जानकारी बहुत खुशी मिलती है कि you know हम बहुत लोगों तक पहुँच पाते हैं। So thank you so much, uh, everyone for joining.
Yes, so, uh, ये जो चैट शो इतना पॉपुलर हो रहा है, आप सभी का आग्रह बढ़ रहा है, तो इसका श्रेय सिर्फ और सिर्फ आप लोगों को ही जाता है दोस्तों। सो, अभी तक अगर आ, किसी के टीम से कोई भी छूट गया है, किसी के पास मैसेज नहीं पहुँचा है या किसी को इन्फॉर्म करना बाकी है, तो जल्दी से फोन उठाइए और उनको मैसेज कर दीजिए, फोन कर दीजिए जल्दी से इस जूम वेबिनार में ज्वाइनिंग होने के लिए बोलिए, because चंद लोग ही और ज्वाइनिंग हो सकते हैं। सो प्लीज मेक श्योर कि आपके टीम के सभी मेंबर्स ज्वाइनिंग हो चुके हैं, because सिर्फ सवाल पूछना है आ, ऐसा ही बात नहीं होता ये चैट शो का। इससे आप बहुत कुछ सीख भी सकते हैं, क्योंकि जो लोग सवाल करते हैं आ, वो वैरायटी ऑफ क्वेश्चंस रहते हैं, बहुत सारे प्रोडक्ट्स के ऊपर रहते हैं, डिजीज के ऊपर रहते हैं, तो उस सवालों का जो हम लोग आंसर देते हैं उससे भी आप बहुत कुछ सीख सकते हैं अपने बिजनेस को आगे बढ़ाने के लिए। Right ma'am?
Absolutely right. Uh, आपके पास सवाल नहीं है फिर भी आप यहाँ पर हो, which is very very appreciated because आप दूसरे से सीखने आए हैं and that is amazing. So वो बहुत अच्छी क्वालिटी है जितने लोगों के पास आज सवाल नहीं है। सो, वो एक ही मकसद से आए हैं, वो है सीखने, and which is amazing.
Right. So दोस्तों शुरू करेंगे हमारे इस चैट शो का। और आज क्योंकि हम सभी जानते हैं या फिर हम लोग अभी जानने के लिए बाकी हैं, क्योंकि आज जो है वर्ल्ड लीवर डे है, राइट? 19 अप्रैल वर्ल्ड वाइड ये लीवर डे पालित होता है। सो, इस ईयर 2024 का जो लिवर डे का स्लोगन है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है और uh, क्योंकि हम लोग प्रिवेंशन में काम करते हैं, हम लोग अवेयरनेस के ऊपर काम करते हैं, सर्वश्री कभी भी दावा नहीं करते हैं कि हम लोग ट्रीट करेंगे या क्योर करेंगे, हम लोग अवेयरनेस के ऊपर काम करते हैं, हम लोग आपको सचेत करते हैं, आपको प्रिवेंशन के लिए मदद करते हैं कि आप अपने रोगों से खुद को प्रिवेंट कर सको। तो आज इस ईयर का 2024 का जो लीवर डे का स्लोगन है, हिंदी में अगर उसको मैं ट्रांसलेट करूं तो ऐसा होता है कि अलर्ट ही रहिए, सचेत रहिए अपने लीवर प्रॉब्लम के लिए, रेगुलर चेकअप करवाइए एंड प्रिवेंशन के ऊपर ध्यान दीजिए। स्पेशली उन्होंने फैटी लीवर के ऊपर इस साल बहुत ही ज्यादा फोकस किया है। और दोस्तों हम लोग सभी जानते हैं जो लोग SHPL में बहुत दिनों से काम कर रहे हैं, SHPL का जो प्रिवेंटिव मेजर्स लीवर के लिए सर्वश्री प्रोवाइड कर रहे हैं आप सभी को, स्पेशली फैटी लीवर के ऊपर कितने सारे टेस्टिमोनियल्स अभी तक क्रिएट हो चुके हैं।
राइट।
सो uh, uh, मैं आग्रह करूंगा कि इधर जितने भी सारे लोग हम लोगों को सुन रहे हैं, अगर आपको भी ऐसा कोई रिजल्ट है, ऐसा कोई टेस्टिमनी है स्पेशली फैटी लीवर के ऊपर, लीवर ओरिएंटेड प्रॉब्लम्स के ऊपर, तो जरूर शेयर कीजिएगा। बाकी आपका जो भी सवाल है वो तो आप करते ही रहेंगे, लेकिन पहला जो हमारा ये रीति बन चुका है कि इसके ऊपर हम लोग थोड़ा सा डिस्कशन करेंगे कि क्या क्या प्रिवेंटिव मेजर्स हम लोगों को लेना है, क्या प्रॉब्लम आज के दिन में हो रहा है लीवर के ऊपर। एंड जैसे कि समीक्षा ये कह रही है कि near about ten lakh people, दस लाख लोग हर साल लीवर डिजीज में मरते हैं इंडिया में, राइट। एंड सरप्राइजिंगली ये भी फैक्ट है कि 2030 तक, 2030 में आज ही हिंदुस्तान टाइम्स में पढ़ रहा था रिपोर्ट में, 2030 तक जो हमारे मेडिकल एसोसिएशन है उनके मुताबिक 35% ये डेथ रेट बढ़ सकता है 2030 तक। एंड स्पेशली मैं कह रहा हूं ये लीवर ओरिएंटेड प्रॉब्लम है, ठीक है। सो आप सोचिए दोस्तों कितना ज्यादा रिस्क जोन में हम लोग हैं। अगर अभी से हम लोग प्रिवेंटिव मेजर्स नहीं लेते हैं तो बहुत ही ज्यादा नुकसान हो जाएगा हम लोगों का। सो रिद्धि मैम डायरेक्टली आपके पास आते हैं uh, क्योंकि हमेशा आपका गाइडेंस हम लोगों को uh, राह दिखाया है, हम लोगों को वो दिशा दिखाया है जैसे हम लोग uh, स्वस्थ रह सकते हैं।
जी सर। हम्म।
सो प्लीज इसके ऊपर थोड़ा सा फोकस कीजिए। लीवर में आजकल क्यों इतना प्रॉब्लम बढ़ रही है और बढ़ भी रही है तो उसको प्रिवेंट हम लोग कैसे करें?
ओके, सो अगर मैं आपके फर्स्ट क्वेश्चन के ऊपर आंसर दूँ तो आजकल लिवर के प्रॉब्लम्स इसीलिए बढ़ रहे हैं because हमारा जो लाइफस्टाइल है, हमारी जो जीवन शैली है, जो खाने पीने का ढंग है, जो रहने सहने का ढंग है हमारा, वो जा रहा है वेस्टर्नाइज्ड की ओर, यानी कि पाश्चात्य जो एक तरीका होता है जीने का, वेस्टर्न कंडीशंस होते हैं लिविंग के, जैसे कि सारी चीजें फास्ट फूड वो लोग प्रेफर करते हैं, you know कि पहले के जमाने में क्या होता था कि हम फ्रेश फूड बनाकर खाते थे, अब बहुत कम हो गया है वो प्रचलन। ये जो you know ये ये एक्चुअली आता है, हम you know media से देखते हैं या सोशल मीडिया पे हम देखते हैं तो हमें ऐसा लगता है कि you know it's a very nice way to store food and you know हम स्टेल फूड भी खा सकते हैं, हम हम दो दिन तक रख सकते हैं, हम सात दिन तक भी प्रिजर्व कर सकते हैं खाना फ्रीजर में। ठीक है, वो सब एक आध बार करेंगे ठीक है, दो बार करेंगे ठीक है, महीने में एक आध बार अपने अगर सोचा कि अगर you know हमें टाइम नहीं मिल रहा है तो that is okay. But अगर हम एवरी टाइम ये करेंगे तो ऑब्वियसली हम टॉक्सिन ज्यादा इनहेल इनहेल कर बोल रही हूँ मैं, कंज्यूम कर रहे हैं। सो हम ज्यादा टॉक्सिन्स डाल रहे हैं बॉडी के अंदर rather than fresh food.
कंज्यूम करते हैं।
Food का मतलब ही होता है आपको पौष्टिकता देना, आपको वो न्यूट्रिएंट्स देना जो आपके लिए जरूरी है, पर वो फ्रेश फूड से आएगा, वो कभी भी स्टेल फूड से नहीं आएगा। तो ये जो फास्ट फूड्स का एक you know prevalence हो गया है, बहुत ज्यादा you know follow कर रहे हैं लोग कि क्विक कन्वीनियंट फूड्स लेकर आते हैं मार्केट से। अगर मैं आपको एग्जाम्पल दूं उस चीज का तो you know आजकल पनीर की सब्जियां, पनीर की सब्जी बनानी अगर आपको <laughs> let's say, सो वो भी एक पैकेट में मिलता है पाउडर के फॉर्म में। So that's called ready to cook या रेडी टू ईट।
सिर्फ पनीर की नहीं, हर, हर सारे इंस्टेंट instant ready हाँ
हर एक की, हर एक की, yes, instant, instant. So instant foods बन गए हैं, जैसे कि आपने कहा फास्ट फूड्स का जमाना आ गया है।
सब।
That is number one contributor for liver disease. So वो एक चीज हमको अगर हम चेंज करेंगे, आप देखेंगे sixty to seventy percent reduction हो जाएगा फैटी लिवर के केसेस में। सेकेंड है अल्कोहल इंटेक। जैसे जैसे लोग वेस्टर्न कल्चर की ओर जाते हैं तो they obviously adopt some practices जिसमें अल्कोहलिज्म भी एक आता है। मैं ये नहीं कह रही हूँ कि आप रेगुलर ड्रिंकर हैं, नहीं, even if you drink occasionally just stick to a portion size which is fine for you, है ना। तो हम क्या करते हैं कि हाँ, हमें ये लगता है कि भाई हम तो ओकेजनली ड्रिंक करते हैं तो you know कितना भी हम पी सकते हैं एक बार में, ऐसा नहीं है। It definitely puts a lot of load on the liver. So alcohol एक है। uh, तीसरी चीज, जी,
एंड ऐसा भी एक ऐसा भी हम लोगों के इधर ऐसा भी एक मतलब जोक चलता है कि मैं तो साल में दो दिन पीता हूँ, जिस दिन बारिश होता है और जिस दिन बारिश नहीं होता है।
हम्म, राइट, राइट? सो सो ये एक्चुअली आप देखो तो देन तो you are drinking throughout the year then, right?
<laughs>
तो ये एक बहुत बड़ी बात है जो हमें देखनी है, ध्यान देनी है। एंड थर्ड थिंग इज कच्ची चीजें। बहुत बहुत लोगों को ये you know ये मिस्टेक करते हैं बहुत लोग कि अगर नॉनवेज खाते हैं, नॉनवेज खाने में कोई बुराई नहीं है, मैं ये नहीं कह रही हूँ, मैं ये कह रही हूँ कि उसका क्वालिटी देखकर खाइए। अगर आप अनकुक्ड या अंडरकुक्ड नॉनवेज खा रहे हैं, राइट, जैसे कि अगर आपने फिश खाया है तो मेक श्योर वो फिश कहाँ से आई है पहले वो पता करें। It has to be fresh water या what ever sea water fish, पर वो प्रॉपर टॉक्सिन फ्री एनवायरनमेंट से आई है। और अगर वो आपको नहीं श्योर है तो प्लीज उसको अच्छे से कुक करना जरूरी है। अगर कुक करेंगे तो सारे टॉक्सिन्स उसके डिस्ट्रॉय भी हो जाएँगे। So undercooked non-veg items and undercooked protein items are a threat to the liver, so it's it's going to damage the liver. Okay, so कच्ची पक्की चीजें, specially dairy products, specially you know milk, milk की भी बात करूँ तो अगर पैस्चराइज्ड मिल्क नहीं लेते आप, you know वो टोन्ड मिल्क, प्रोसेस्ड मिल्क, हम भले बोलते हैं प्रोसेसिंग इज नहीं, बट कहीं कहीं पर कुछ कुछ फूड आइटम्स में you need processing to destroy the toxins, and milk is such an example. So at least उसको अल्ट्रा पैस्चराइज्ड किया होता है तो उसके टॉक्सिन्स डिस्ट्रॉय हो जाते हैं because of the heat. So बस that's it, no chemicals I am talking about, I am just talking about heat treatment of the milk, right? Heat से आप उसको बॉईल करिए, जो भी दूध आपके घर में आता है उसको बॉईल करके कंज्यूम करिए। So yeah all these things. And of course fourth is you know जब भी आप कोई भी फ्रेश प्रोड्यूस लेकर आते हैं, सब्जियाँ लेकर आते हैं, फल लेकर आते हैं, दाल है, गेहूँ है, ये सारी चीजों को अच्छे से वॉश करना जरूरी है। अब फल और सब्जियों में एक चीज आप देखेंगे बहुत सारे पेस्टिसाइड्स होते हैं, स्पेशली एप्पल्स पे अगर आप देखो वैक्स लगा होता है, बिकॉज यू नो उनको प्रेजेंट करना होता है एकदम ग्लॉसी शाइनी एप्पल्स मार्केट में, नहीं तो कोई खरीदेगा नहीं, right? Because apple as such बहुत सैड फ्रूट है, राइट?
exactly, हम लोग नहीं खरीदेंगे, अगर चमकेगा नहीं हम लोग नहीं खरीदेंगे।
करेक्ट करेक्ट। तो वो प्रेजेंटेशन के लिए वो लोग वैक्स कोटिंग करते हैं, और वैक्स कोटिंग प्रिजर्व करने के लिए भी किया जाता है, ऐसा नहीं कि सिर्फ प्रेजेंट करने के लिए। बट uh, अगर उसको वार्म वाटर में डिप किया जाए, जब आप बाजार से लेकर आते हैं, कोई भी फ्रेश प्रोड्यूस हो, फ्रेश प्रोड्यूस से मेरा मतलब है सब्जियाँ और फल, राइट? सो आप उसको गर्म पानी में थोड़ी देर के लिए सोक करें फाइव मिनट्स के लिए, and you can also put little salt in that, तो उससे भी काफी टॉक्सिन्स आप, काफी पेस्टिसाइड रेसिड्यूज आप निकाल सकते हैं। विनेगर वॉश होता है, करेक्ट, सोडा बाइकार्बोनेट अपना जो बेकिंग सोडा होता है उसमें आप सोक uh, कर सकते हैं। सो, इन चीजों से थोड़ा सा आप यू नो डेफिनेटली हेल्प करेंगे कि लिवर को टॉक्सिन्स का सामना नहीं करना पड़ रहा है जब आप वो चीज खाते हैं। सो, ये चीज बहुत बहुत इंपॉर्टेंट, ये चार चीजें। एंड पांचवी चीज ये है कि ऑफ कोर्स आपके डाइट में जो फैट का कंटेंट है, फैट का इंटेक है, <clears throat> वो थोड़ा कम करना है, बिकॉज uh, Fatty liver mainly processed fat और एक्सेसिव फैट से होता है। डाइट में हमारे पास दो तरह के फैट्स होते हैं, एक होते हैं हेल्दी और एक होते हैं अनहेल्दी। तो जो सैचुरेटेड फैट्स है, बटर है, चीज है, मेयोनेज है, वनस्पति घी है, बेकरी प्रोडक्ट्स है, ये सब में अनहेल्दी फैट्स यूज होते हैं। सो, इन चीजों का सेवन कम करके आपको हेल्दी फैट्स का सेवन करना है। आप गाय का घी खाए, कुदरत ने दिया हुआ है, इतनी सारी you know medicinal properties है काउज घी में। गाय का घी खाइए आप, ऑलिव ऑयल यूज करिए, अपना जैतून ऑलिव ऑयल है, one of the best extra virgin olive oils you can get in the market. So yes, you have a good range of healthy fats. Walnuts है, अखरोट जिसको हम कहते हैं, बादाम है, इन सबसे जो फैट मिलता है वो लिवर को प्रोटेक्ट करता है। और वो जो चीजें जो मैंने आपको मना करी, जो ब्रेड बिस्किट्स है, बेकरी प्रोडक्ट्स है, तली हुई चीजें हैं, प्रोसेस्ड फूड्स है, इंस्टेंट नूडल्स है वगैरह वगैरह, उसमें जो फैट यूज किया जाता है वो डैमेज करता है लिवर को। सो, इन चीजों का आपको ध्यान रखना है।
वेल, सो, uh, दोस्तों एक क्लियर विजन हम लोगों को मिल गया, एक क्लियर पिक्चर हम लोगों को मिल गया क्या लाइफस्टाइल uh, हम लोग लीड करते हैं, लाइफस्टाइल डिसऑर्डर जिसको हम लोग बोलते हैं, मतलब लाइफस्टाइल को पूरा तहस नहस करके रखे हैं हम लोग, ये सब चीजों को करते हुए जो रिद्धि मैम ने जिक्र की, राइट। सो अगर मैं आप भी ऐसा करता हूँ, अगर आप भी ऐसे करते हैं तो प्लीज बी अवेयर, जैसे मैम बोल रही हैं, इसको थोड़ा सा हम लोगों को चेंज करना चाहिए क्योंकि ये ही लीवर डैमेज के लिए मेन कारण है दोस्तों।
राइट।
सो, इसका सॉल्यूशन हम लोग कैसे कर सकते हैं, हेल्दी लाइफस्टाइल लीवर के लिए हम लोग कैसे जी सकते हैं, एंड स्पेशली सर्वश्री के पास वो कौन से रामबाण हैं जिसके मतलब थ्रू हम लोग लीवर को प्रोटेक्ट कर सकते हैं, इसके ऊपर चर्चा जरूर करेंगे। सो एंड तक रहिए, लेकिन उससे पहले बहुत सारे दोस्त हमारे मित्र हैं, आईबीओज हैं जिन्होंने ऑलरेडी चैट बॉक्स में क्वेश्चन करना शुरू कर दिए हैं, सो उसके ऊपर भी थोड़ा सा फोकस करते हैं, फिर लौट के आते हैं लीवर प्रॉब्लम के ऊपर एंड सॉल्यूशन के ऊपर, क्योंकि आज nineteen April world liver day भी है।
हम्म।
सो मैम फर्स्ट क्वेश्चन आया है अभिजीत नायक ओडिशा से, young and dynamic leader, question किया है एक्जिमा के ऊपर क्वेश्चन है, तो क्वेश्चन क्या है अभिजीत, क्वेश्चन को करो या फिर अगर आप कुछ बोलना चाहते हैं तो रेज हैंड कर दीजिए, uh, या फिर आपका क्वेश्चन रखिए एक्जिमा के ऊपर, स्पेशली क्या क्वेश्चन है, ठीक है।
जी।
सो वीडियो में लेते हैं आपको थोड़ी देर बाद। दूसरा क्वेश्चन ले लेते हैं सस्मिता आचार्य जी, एक पेशेंट को वेरिकोज वेन स्वेलिंग आ, हो रहा है, मसल क्रैम्प हो रही है, उसको क्या मेडिसिन चाहिए?
हम्म।
ओके,
मसल क्रैम्प्स हो रहे हैं और वेरिकोज वेन्स हो रहे हैं।
वेरिकोज वेन है।
Okay, so varicose veins basically जब आपके वेन्स के अंदर ब्लड का प्रेशर बढ़ जाता है तो उसके कारण होता है। एंड because हम काफी देर तक खड़े रहते हैं, हम you know या फिर इवन if हम अगर बैठते भी हैं तो हमारा पोस्चर ऐसा होता है कि अभी जैसे हम कुर्सी पर बैठे हैं तो पैर हमारे नीचे लटक रहे हैं, right? So that causes a lot of stagnation of blood. Blood रुक जाता है पैर के जो निचला हिस्सा है, जैसे उसको हम क्या कहते हैं, काफ को, राइट? सो पिंडली जो कहते हैं जिसको, तो वहां पर ब्लड का रुकाव हो जाता है, रुक जाता है ब्लड वहां पर। और अगर ब्लड गाढ़ा है आपका तो तो और होगा ये problem, because it is difficult to flow that blood, right? So इसलिए सबसे पहला जो चीज मैं रेकमेंड करूंगी वैरिकोज वेन्स के लिए वो है सीबकथॉर्न जूस विद करक्यूमिन, क्योंकि ये दोनों है, जो दोनों इंग्रेडिएंट्स है इसके अंदर, सीबकथॉर्न भी है, करक्यूमिन भी है, दोनों ब्लड थिनर्स है। सो ये खून को पतला रखते हैं, राइट? सो खून को, अगर खून क्लॉट भी हो रहा है या थिक है आपका, तो जो भी पेशेंट की यहाँ पे बात हो रही है, तो उनका अगर ब्लड थिक है तो वो you know varicose vein से छुटकारा मिलना बहुत मुश्किल होगा उनके लिए। इसलिए पहले खून को पतला करने के करने के लिए मैं सप्लीमेंट बता रही हूँ आपको। सेकेंड is, आप उनको ब्राह्मी टैबलेट्स दीजिए, राइट? ब्राह्मी क्या करता है मैं बताती हूँ। ब्राह्मी ब्लड सर्कुलेशन इंप्रूव करता है। सो, अगर आप किसी वैरिकोज वेन के पेशेंट के साथ डील कर रहे हैं तो ये दोनों मस्ट है, ये sea buckthorn juice with curcumin and the second one is varicose veins. So इन दोनों से, इन दोनों के कॉम्बिनेशन से ये होगा कि जो ब्लड रुका हुआ है उसको आगे बढ़ने का मौका मिलता है, ब्लड सर्कुलेशन को फिर से एक्टिवेट, एक्टिवेशन मिलता है, राइट? इसके अलावा आप गार्लिक सॉफ्ट जेल भी दे सकते हैं, क्योंकि वो भी ब्लड वेसल्स को you know क्या कहता है कि डायलेट करता है, राइट? गार्लिक उसको जगह देता है ब्लड को फ्लो होने के लिए। And of course we have, आप दे सकते हैं हमारे uh, जो डिटॉक्स फूड पैच है, राइट? डिटॉक्स फूड पैच का इस्तेमाल कर सकते हैं ताकि जो भी टॉक्सिन्स है वो निकल जाए and the blood is able to circulate freely. Yes, so these are some main products.
exactly,
इसके अलावा we also have triphala juice. Triphala juice भी ले सकते हैं आप वेरिकोज वेन्स के लिए। जी
एकदम एकदम सही सजेशन। सो, uh, इसी सजेशन को फॉलो कीजिए और प्रोडक्ट दीजिए, फिर रिपोर्ट जरूर बताइएगा। सो, इधर है, uh, Premanand Singh ji.
जी।
Okay, paralyse patient को कौन सा प्रोडक्ट देना चाहिए?
ओके, पैरालिसिस में एक चीज याद रखनी है, again because of poor blood circulation and poor oxygen to the brain, okay, तो आप उनको दे सकते हैं सीबकथॉर्न जूस विद करक्यूमिन दे सकते हैं, and most importantly you can give 9 power drops. So 9 power drops क्या करते हैं कि, अ, नर्व डैमेज को रिपेयर करने में मदद करते हैं, because उसके अंदर जो हर्ब्स है, स्पेशली केसर है या शिलाजीत है, ये सारे हर्ब्स जो हैं वो आपके नर्व डैमेज को रिड्यूस करते हैं और फिर से आपको हेल्दी, uh, you know living की ओर लेकर जाते हैं, हेल्दी नर्व्स को, uh, बढ़ावा देते हैं, नए नर्व्स जो बन रहे हैं, नए जो, uh, सिंथेसिस हो रहा है ब्रेन के अंदर वो हेल्दी बनेगा आपका। सो 9 पावर ड्रॉप्स, uh, एंड दूसरा जो मैंने आपको कहा, um, I think I said, uh, sea buckthorn juice with करके, राइट। उसके अलावा you can also take stress reliever capsule. Stress reliever capsules का फायदा ये है कि उसमें बहुत सारे, अ, ऐसे आयुर्वेदिक हर्ब्स है जो कि ब्रेन को काम कर देते हैं। सो पैरालिसिस में जब ब्रेन एक्टिविटी इतनी बढ़ गई है तो उससे छुटकारा मिलता है, you know, कि स्ट्रेस रिलीवर थोड़ा सा सेंट्रल नर्वस सिस्टम को काम भी कर देता है। और हाँ, अगर पैरालिसिस स्ट्रोक के कारण हुआ है, मतलब it's one and the same thing, तो definitely curcumin super advance, because, uh, curcumin और फिश ओमेगा का जो कॉम्बिनेशन है वो हेल्प करता है आपको, uh, नर्वस सिस्टम के डैमेज को रोकने के लिए। So that is one thing.
Exactly, uh, मतलब बहुत ही अच्छा रिजल्ट, uh, फिश ऑयल से आया है, ओमेगा, uh, फिश ओमेगा ऑयल से आया है। सो, uh, मैं यही सजेस्ट करना चाहूँगा कि फिश ओमेगा ऑयल जरूर रखिए, uh, क्योंकि, uh, ये बहुत ही मतलब, uh, एक्चुअली क्या होता है ना कि, uh, दीदी मैम आप तो जानती है, मतलब प्रोडक्ट्स, uh, मार्केट में सर्कुलेट जब हो जाता है तब जैसे रिजल्ट्स आते हैं तो वो हमारे लिए एक बड़ा सोर्स बनता है, मतलब हमारे नॉलेज गेन करने के लिए सोर्स है।
Right, right. हम्म, हम्म, हम्म।
तो फिश ऑयल का जबरदस्त रिजल्ट है। और और एक चीज जस्ट रिसेंट, uh, मैंने एक्सपीरियंस किया, uh, कल मैं एक मीटिंग में गया था इधर बंगाल में ही।
जबरदस्त है, हाँ, एंड it is
सो उधर, uh, फिजिकल मीटिंग था, 100 के ऊपर लोग भी थे।
हम्म।
सो उधर एक, uh, बंदे ने जिक्र किया, uh, पैरालिसिस के पेशेंट के ऊपर, बहुत ही अनोखा एक, uh, टेस्टिमनी उन्होंने दिया। उधर आपका बंदा बेचारा, uh, 7-8 साल से पैरालाइज था, ठीक है, और जस्ट 3 मंथ्स बैक, मतलब 3 महीने पहले उन्होंने प्रोडक्ट स्टार्ट किया एंड, uh, जस्ट फिश ऑयल और जैसे, uh, एडवांस करक्यूमिन एंड आपका, uh, और एक प्रोडक्ट, uh, 9 पावर एंड साथ उन्होंने स्टेम सेल का उपयोग किया, एप्पल स्टेम सेल, जो दो स्टेम सेल, uh, फॉर्मुलेशन में हम लोगों के पास प्रोडक्ट है, एक एप्पल स्टेम और एक नोनी स्टेम।
ओ, 9 पावर, हाँ। ओ वाओ, यस, नो नीड है।
अ, अभी बहुत पुराना हो चुका है, इसलिए वो भी बहुत सारे लोग भूल भी चुके हैं या बहुत सारे लोग नहीं भी जानते हैं कि ये दो प्रोडक्ट भी हमारे पास है।
<laughs> राइट,
तो उन्होंने एप्पल स्टेम का प्रयोग किया और दोस्तों रिजल्ट is सात साल बाद वो उठ पाए और कल चल के मेरे मीटिंग पे आए। तीन महीने में ये रिजल्ट है।
वाओ।
तो ये वीडियो भी मैंने करके रखा है, उनका बात भी मैंने आ, मतलब अपने मोबाइल में आ, बंदी बना के रखे हैं, सो उसको भी रिलीज कर देंगे आप सभी के पास।
<laughs>
बहुत ही अच्छा एक टेस्टिमनी। सो पैरालाइज का जिक्र उठा या सवाल उठा इसलिए शेयर किए। सो ये सारे प्रोडक्ट्स, बहुत सारे प्रोडक्ट्स हैं, आप ऐसे इस्तेमाल कर सकते हैं या सजेस्ट कर सकते हैं, लाभ जरूर।
बिल्कुल।
राइट, ओके, सो सो दूसरे सवाल पे आगे बढ़ने के लिए uh, अभिजीत नायक जी वेट कर रहे हैं, I think.
जी। या वो अनम्यूट कर रहे हैं, वो बात करना चाहेंगे I think, या फिर वो टाइप कर रहे हैं शायद।
जी सर नमस्ते सर।
नमस्ते नमस्ते, गुड मॉर्निंग, कैसे हो?
हाँ सर बहुत बढ़िया सर।
ओके, बोलिए Abhijit.
Sir actually eczema problem के ऊपर मैं बोल रहा था। अभी यहाँ पर भी ऑलरेडी मतलब मैं अभी स्टोर में हूँ, तो यहाँ
ओके।
हम्म।
पर एक मतलब आए हैं कस्टमर आए हैं प्रोडक्ट लेने के लिए। तो ऑलरेडी मैं थोड़ा सा आपको बैक कैमरा करके दिखा देता हूँ सर, थोड़ा सा आपका पैर दिखाइए।
जी।
देख रहे हो?
यस। जी जी जी।
तो ऑलरेडी मतलब कि चार पाँच साल हो गया है। तो ये मतलब कि हो रहा है, फिर मतलब कि धीरे धीरे कम हो जाता है जब भी एलोपैथी कोई लेते हैं।
हम्म
तो रिद्धि मैम का सजेशन से ऑलरेडी मैंने उनको प्रोडक्ट दे दिया है ऑलरेडी, जो कि मैडम ने ऑलरेडी बोला था,
हम्म
जी।
त्रिफला जूस, उसके साथ गैनोडर्मा, उसके
जी।
हम्म
साथ multi beauty tablet, moringa and aloe vera gel.
जी। Aloe vera gel. Ji.
हम्म
तो इतना से काम हो जाएगा या कुछ मैडम चेंज करना है?
I think इतना इनफ है सर, इतना इनफ है। एक्जिमा के लिए ये मेन प्रोडक्ट्स है, अ, आप इससे कंटिन्यू करिए एंड उनको आप उनके साथ टच में रहिएगा, उनसे फॉलो अप लेते रहिएगा, ठीक है। So if there is anything तो वो आपको बता सकते हैं।
जी ma'am, thank you, thank you so much.
हम्म, तो इतना काफी रहेगा।
जी।
एलोवेरा जेल उनको डेफिनेटली बोलिए अप्लाई करने के लिए। And what you can do Abhijit, अ, अगर आप मुझे पूछ रहे हो और कुछ, तो आप उनको अपना एलो नीम का ये दे दीजिए, सोप दे दीजिए, राइट सुभाषिस सर?
एलोनिम का साबुन।
ठीक है, एलोनिम है, एलोनिम तुलसी है।
या yes yes, so anything that has aloe vera आप वो सोप दे दीजिए उनको।
सो बनाने के लिए।
अच्छा मैम, अ, क्या खा, खाने के लिए क्या बारन करना है, मतलब क्या नहीं बोलना है खाने के लिए, खा, खाने का lifestyle?
Okay, so right, if you remember I had given you that, uh, पूरा एक मैसेज बना के दिया है मैंने, पर एक बार फिर भी आपको बता दूँ तो बेसिकली कोई भी, um, ऐसी चीज जो इन्फ्लेमेशन क्रिएट करेगी बॉडी के अंदर, यानी कि प्रोसेस्ड फूड है।
जी जी।
प्रोसेस्ड फूड से मेरा मतलब है जैसे ब्रेड हो गया, बिस्किट्स हो गया, इंस्टेंट फूड्स हो गए आजकल जो जिसकी अभी मैं हम बात कर रहे थे, तो वो सारी चीजों का सेवन कम करना होता है एक्जिमा में। And secondly you know vitamin E वाली चीजें ज्यादा कंज्यूम करनी होती है।
ji.
विटामिन ई होता है uh, मूंगफली में होता है। ओके, सो आप उनको uh, मूंगफली दीजिए डाइट में। सेकेंडली आप उनको uh, अपना राइस ब्रान ऑयल दे सकते हैं if he doesn't have cooking oil, अगर उनको चाहिए तो राइस ब्रान ऑयल दे सकते हैं आप, ऑलिव ऑयल भी दे सकते हैं कुकिंग के लिए। सो, ये सारे किचन केयर कैटेगरी में है, इसलिए मैंने उसमें इंक्लूड नहीं किया था, बट आप अगर चाहें तो उनको दे, दे सकते हैं। एंड uh, uh, उसके अलावा आलमंड्स यानी बादाम और अखरोट, ये दोनों इंपॉर्टेंट है डाइट में इंक्लूड करना। If he is a non vegetarian तो वो फिश इंक्लूड कर सकते हैं, एग्स इंक्लूड कर सकते हैं। सो ये दो चीजें हेल्प करेंगी एक्जिमा में। बट जस्ट मेक श्योर कि it's from a good source, organic अगर होगा या you know pesticide free होगा, तो जैसे मैंने कहा अच्छे से कुक होना चाहिए। फिश uh, भी आपको थोड़ा ध्यान रखना पड़ेगा if he is a non vegetarian, ठीक है।
जी।
और बाकी I think vitamin E आपको मिलेगा तिल के दानों में, तो जो तिल के दाने दाने होते हैं आपको पता है, सेसेमी सीड्स, छोटे तिल होते हैं,
जी।
हाँ, वो आप इंक्लूड करिए डाइट में, उनको बोलिए, राइट। एंड बा, बाकी सब I think I have given you the, कल ही मैंने आपको भेजा था वो, राइट, एक्जिमा के लिए diet, dietary Guidelines.
जी मैम। जी। ji ma'am. Ji. Thank you ma'am.
Okay, thank you, thank you Abhijit, एकदम लाइव लाने के लिए।
या
ओके, सो दोस्तों आप लोगों ने देखा एक्जिमा वो कैसे होता है, ये भी और पीपीटी दिखा के समझाने की जरूरत नहीं है। लाइव आपने देखा एक्जिमा क्या है और इसके लिए क्या-क्या प्रोडक्ट देना चाहिए, कैसे लाइफस्टाइल को लीड करना चाहिए, because हर एक प्रॉब्लम का जब आप सॉल्यूशन मांगते हैं तो उसके साथ हम लोग फर्स्ट फोकस लाइफस्टाइल के ऊपर करते हैं। Product is for prevention, not for treat और क्योर। सो प्रोडक्ट प्रिवेंट करेगा अकॉर्डिंग कैसे आप अपना लाइफस्टाइल को लीड कर रहे हो, राइट?
राइट,
तो प्रोडक्ट भी आप ले रहे हो और सोच रहे हो मैं ठीक हो जाऊँगा और लाइफस्टाइल भी वैसे ही चलेगा, तो ऐसा नहीं होगा। आपको खान पान, अपने रहन सहन, जिंदगी, सोना, पानी पीना, सब कुछ के ऊपर कंट्रोल लाना चाहिए और उसके साथ प्रोडक्ट का इंटेक करना चाहिए, तब भी आप स्वस्थ रह सकते हैं।
हम्म,
ओके, तो मैम जिस टॉपिक पे हम लोग थे लीवर डे के और लीवर के ऊपर आपने बहुत ही सुंदर सा मतलब एकदम क्लियरली आपने बता दिया बहुत सरल तरीके से क्या होता है एंड मतलब क्यों होता है।
जी जी।
तो अभी अगर स्पेसिफिकली पूछे कि इसको uh, मतलब सर्वसी का प्रोडक्ट तो हम लोग इनटेक करेंगे वैसे तो है लेकिन ऐसा कुछ डेली लाइफ टिप्स जैसे uh, कोई अगर प्रोडक्ट इस्तेमाल कर रहा है या नहीं भी कर रहा है लेकिन डेली कुछ टिप्स जिससे I can assure my self के ठीक है मेरा लीवर uh, खराब होने का चांस कम है।
तो एक चीज जो मैं आ, हमेशा कहती हूँ लिवर के लिए वो है आ, जितने भी नेचुरल you know foods आप जितने ज्यादा नेचुरल फूड्स इंक्लूड कर सकते हैं और उसमें सबसे टॉप ऑफ द लिस्ट है fruits and vegetables. So fruits and vegetables अगर ज्यादा से ज्यादा इंक्लूड करेंगे
ऐसे कोई स्पेसिफिक फ्रूट या स्पेसिफिक कोई वेजिटेबल?
uh, वैसे तो you know liver के लिए we have green leafy vegetables, we have even tomatoes because वो डिटॉक्सिफाई करने में हेल्प करते हैं। आप चेरीज uh, दे सकते हैं, आप इनको you know uh, हम यूजुअली सेलरी भी देते हैं। सेलरी यानी कि वो एक आजकल वो एक पत्ते वाला एक ये मिलता है, राइट, सेल, सेलरी कहते हैं उसको।
हम्म।
Celery is very good, right, right,
सभी जानते हैं मैम अभी फेसबुक और यूट्यूब के माध्यम से सभी जानते हैं। <laughs>
absolutely. So वो बहुत अच्छा है। धनिया, धनिया अच्छा है, coriander is good for the liver. So coriander seeds का पानी भी आप ले सकते हैं, धनिया के जो बीज होते हैं उसको पानी में उबाल कर भी आप ले सकते हैं, it helps you to cleanse the liver. कड़ी पत्ता है, कड़ी पत्ता is also good. ये सारी चीजें बहुत ज्यादा लाभदायी है लिवर के लिए। तो ये सारी main main specially liver.
I think Papaya papaya भी अ,
Papaya is good, yes. Papaya fruits के अंदर बात करें तो पपाया है, then you also have cherries जैसे मैंने कहा, स्ट्रॉबेरीज है, right. We also have melons, तो वाटरमेलन, खरबूजा, तरबूजा दोनों।
अभी तो सीजन भी
यस एब्सोल्युटली। जितने ज्यादा fibre rich fruits and vegetables आप कंज्यूम करोगे तो वो अच्छा है। एंड सेकेंडली, जब आप अभी मैंने जो आपको बताया कि you know pesticide residues होते हैं, राइट, तो कुछ फल ऐसे होते हैं जिनको छिलके के साथ खाना अच्छा है, जैसे एप्पल्स। अब एप्पल्स का प्रॉब्लम है कि उस पर पेस्टिसाइड या वैक्स लगा हुआ आता है, तो उसका मैंने आपको सोल्यूशन बता दिया।
हम्म।
तो वो एक कारण नहीं होना चाहिए कि आप उसको छील के खा रहे हैं। जो चीजों को पील के साथ खाया जाए वो ज्यादा अच्छा है, because उसके अंदर विटामिन बी सिक्स होता है जो हेल्प करता है लिवर हेल्थ में। सो एप्पल को पील ना करे, उसको पहले अच्छे से वॉश करे, सॉल्ट वाटर में डिप करे और वार्म वाटर में या तो डिप करे, that is enough. और उसका वैक्स उसके साथ मेल्ट हो जाएगा and then you can wash it with clean water and consume. अमरूद है, अमरूद is a good source of B six as well. Chikoo है, तो ये सबको अच्छे से वॉश करके खाना है सो that toxin load आप कम कर रहे हैं बॉडी के अंदर। And one very important thing is कोकोनट, ओके, नारियल। तो जो आप you know अगर सूखा नारियल इस्तेमाल कर रहे हैं या जो भी फ्रेश नारियल आप इस्तेमाल कर रहे हैं, it contains medium chain triglycerides, MCTs कहते हैं उसको। सो, वो टाइप का जो फैट होता है वो डायरेक्टली लिवर में जाता है प्रोसेसिंग होने के लिए। So it doesn't you know circulate in the blood and get stored. तो वो लिवर के थ्रू डेफिनेटली पहले जाएगा और मेटाबोलाइज होगा। तो ऐसी चीजें आप इंक्लूड कर सकते हैं। सो कोकोनट is something जो आप अपने डाइट में इंक्लूड कर सकते हैं, which is good for the liver. Ji.
Okay, सो, uh, ये तो गया खान पान का तरीका।
जी।
अभी uh, जैसे लाइफस्टाइल की अगर बात करें, सो, uh, जैसे गर्मी पड़ गई है मैम, ठीक है, सो, uh, बहुत जगह मतलब uh, पूरे इंडिया अभी जल रहा है, uh, कुछ पार्ट को, नॉर्थ ईस्ट के कुछ पार्ट को छोड़ के।
राइट। हम्म। राइट।
सो, uh, गर्मी जैसे जैसे बढ़ती है तो एक जो हमारे लाइफस्टाइल फ्रेंड और एनिमी जो भी कहें जो है वो है दो चीज हैं। एक है air conditioner, AC and refrigerator, right?
Correct.
So घर घुसो और फ्रिज से ठंडा पानी के बोतल निकालो और ढकाढक पी जाओ।
<laughs>
तो क्या ये डायरेक्टली और इनडायरेक्टली हमारे लीवर हेल्थ को इफेक्ट करते हैं?
हम्म। Yes, absolutely it does. तो जैसे कि आप हीट में से डायरेक्टली कोल्ड वाटर पियेंगे तो your body does not get time to adapt, and definitely not only just liver, it also uh, impacts your blood vessels, right? So blood vessels को, गट को, लिवर को, तीनों को हार्म कर सकता है ये। ब्रेन uh, को भी डेफिनेटली अफेक्ट करता है because there is sudden change in temperature, right? आप तपती धूप से डायरेक्टली ठंडा फ्रिज का पानी पियोगे, बर्फ का कुछ खाओगे, तो फिर of course it will not, the body does not get time, उसको टाइम नहीं मिलता है शिफ्ट करने के लिए, you know, uh, तो बहुत अचानक से होता है, definitely it can harm the liver as well. Yes,
okay, and then जैसे सर्वश्री की अगर बात किया जाए तो ऐसे कौन से कौन से प्रोडक्ट का जिक्र आप करना चाहेंगे या फोकस करना चाहेंगे जिसका नियमित सेवन से हम लोग लीवर को प्रोटेक्ट कर सकते हैं? ऐसे अगर दो हिस्सों में अगर हम लोग बांटे प्रोडक्ट को, एक आ, मतलब लीवर प्रॉब्लम के ऊपर फोकस करते हुए एंड लीवर प्रोटेक्शन के ऊपर फोकस करते हुए।
बिल्कुल, हाँ, Okay. So problem, liver problem के ऊपर पहले बात करते हैं। इसका मतलब है कि प्रॉब्लम ऑलरेडी है, लिवर का प्रॉब्लम का मतलब है बीमारी ऑलरेडी है। अब वो कौन सी बीमारी है, या तो आपका एसजीओटी, एसजीपीटी बढ़ा है, ये दो ऐसे एंजाइम्स है लिवर में जो आपके डेली मेटाबॉलिक फंक्शंस को कंट्रोल करते हैं, right? So SGOT and SGPT ये कैसे पता चलेगा बढ़ा है आपका? जब आप एक ब्लड टेस्ट कराते हैं जिसका नाम है लिवर फंक्शन टेस्ट। हाँ, सो लिवर फंक्शन टेस्ट में आपको ये दो पता चलता है, उसके साथ आपको बिलिरुबिन पता चलता है कि कितना बिलिरुबिन है। अगर बिलिरुबिन ज्यादा हो जाता है तो जॉन्डिस जैसी प्रॉब्लम्स, हेपेटाइटिस जैसी प्रॉब्लम्स हो सकती है। सो वन सच प्रॉब्लम जब एसजीओटी एसजीपीटी बढ़ता है is बॉडी में ब्रूजेस होना, राइट, जैसे कि अगर कुछ लग गया तो एक ऐसे क्लॉट हो जाना, ये सारी चीजें साइंस एंड सिम्टम्स है बॉडी आपको देने की कोशिश करती है कि कुछ गड़बड़ है। So go for a liver function test. SGOT SGPT अगर बढ़ा है that means there is a high chance that your liver is about to get damaged. Okay, so कुछ सेल्स है जो डैमेज हो जाते हैं, डिस्ट्रॉय हो जाते हैं, a part of your liver और the entire liver, depending क्या लाइफस्टाइल है आपकी। ओके, सो उसके लिए तो अगर एसजीओटी एसजीपीटी बढ़ा है या बिलिरुबिन बढ़ा है तो उसके लिए हमारे पास है लिवजाइम सिरप। सो लिवजाइम सिरप में कुछ जो हर्ब्स है वो हेल्प करते हैं ये सारी चीजों को कंट्रोल करने के लिए। आप उनको हेपेटाइटिस बी, हेपेटाइटिस सी और जॉन्डिस के अंदर भी आप दे सकते हैं Livzyme syrup, right. So that is the basic. अभी उतना डैमेज नहीं हुआ है तो लिवजाइम सिरप इज परफेक्ट। उसके साथ आप दीजिए एक्टिव मोरिंगो ड्रॉप्स या मोरिंगा कैप्सूल। मोरिंगो का कोई, मोरिंगा का कोई एक प्रोडक्ट दीजिए आप, कैप्सूल्स नहीं देनी है तो ड्रॉप्स दे दीजिए, क्योंकि मोरिंगा भी प्रोटेक्ट करेगा लिवर को।
हम्म।
So that those two are good options. Curcumin है, अब जितने भी ऐसे कंडीशंस है जिसके एंड में आइटिस लगता है, ओके, हेपेटाइटिस, हेपेटाइटिस का मतलब है लिवर के अंदर का इन्फ्लेमेशन, राइट। अगर नेफ्राइटिस बोलूं तो वो किडनी के अंदर का इन्फ्लेमेशन होता है, अगर मेनिंजाइटिस बोलूं तो वो ब्रेन का इन्फ्लेमेशन है, राइट। सो जिस, जिसके भी अंत में आइटिस लगता है मतलब वो ऑर्गन का इन्फ्लेमेशन, और उसमें आपको एक एंटी इन्फ्लेमेटरी देना होता है। My preference would be curcumin super advance, because वो बहुत सारी चीजों को कंट्रोल करेगा, इन्फ्लेमेशन कंट्रोल करेगा, फ्री रेडिकल डैमेज कंट्रोल करेगा, and of course because it's an antioxidant, तो आप uh, मेरा फर्स्ट चॉइस रहेगा करक्यूमिन सुपर एडवांस। अगर वो नहीं तो आप एडवांस एस्पल्स भी दे सकते हैं, आप सी बकथॉर्न विद करक्यूमिन भी दे सकते हैं। So any out of these three, right, it has to be a anti inflammatory compound, right.
Right.
आप नोनी भी दे सकते हैं, noni is also an anti inflammatory compound, right. So yes, अगर ये बेसिक लेवल पे है, अब हम एक लेवल ऊपर चलते हैं उसका, एक क्या दो तीन लेवल ऊपर, जहाँ पर हम कहते हैं कि लिवर में फाइब्रोसिस है, फाइब्रोसिस ऑफ द लिवर कहते हैं वो, which is nearing to cirrhosis, वो सिरोसिस में कन्वर्ट होते देर नहीं लगेगी।
हम्म।
Cirrhosis is the end stage liver disease, मतलब इसका अब कुछ नहीं हो सकता है। सो लिवर फेल होने के पूरे पूरे चांसेस होते हैं, ज्यादातर अल्कोहलिक्स में देखे जाते हैं। सो उसके लिए, एंड जो हमारा मेन आजकल लाइफस्टाइल डिसऑर्डर है फैटी लिवर नाम का, तो फैटी लिवर दो प्रकार का होता है। एक जो होता है अल्कोहलिक्स में, जो बहुत ज्यादा फ्रीक्वेंटली अल्कोहल कंज्यूम करते हैं, तो अल्कोहलिक फैटी लिवर डिजीज होता है, और दूसरा जो होता है non alcoholic fatty liver disease.
ये दो मुख्य प्रॉब्लम्स है आजकल के लाइफस्टाइल के। एंड आप बोलोगे कि मैं कभी अल्कोहल नहीं पिया है लाइफ में, फिर भी फैटी लिवर कैसे हुआ? तो आप वो जो बीमारी का नाम है उसी में आपका सवाल का जवाब है कि फैटी लिवर फैट से हो रहा है, अल्कोहल से नहीं हो रहा है, राइट?
<laughs>
अल्कोहल में ज्यादातर केसेस आप देखोगे तो डायरेक्टली सिरोसिस तक चले जाते हैं, लिवर डैमेज हो जाता है। बट आप अगर नॉन अल्कोहलिक है, आप नहीं लेते हैं, कोई भी मदिरा का सेवन नहीं करते हैं आप, तो it is the fat that is damaging your liver. So इसलिए हमें इस केस में लेना होगा लिवम केयर कैप्सूल्स, ओके, और उसके साथ mandatory Fatolin capsules, because Fatolin burn करेगा जो एक्सेसिव फैट अक्यूमुलेट हो गया है, लिवर में जमा हो गया है, उसको बर्न करने में मदद करेगा। तो ये तो हमेशा साथ में दीजिए अगर कोई फैटी लिवर का केस है। Um, Livum care capsules and Fatolin capsules. इसके साथ आप दीजिए moringa drops, no problem, moringa again protect करेगा, राइट? एंड आप दे सकते हैं curcumin super advance. So super advance से आप you know protect करेंगे, because वो एक एंटीऑक्सीडेंट और एंटी इन्फ्लेमेटरी है। एंड उसके अलावा आप जैतून एक्स्ट्रा वर्जिन ऑलिव ऑयल दे सकते हैं कुकिंग के लिए, so that you are not consuming wrong kind of fat. Fatty liver में फैट का बहुत ध्यान रखना है, ओके? प्रोसेस्ड पैकेज आइटम्स कम करनी है एंड जितना हो सके हेल्दी फैट्स कंज्यूम करना है। सो Livum care, Fatolin capsules, curcumin super advance, active moringa and जैतून। चाहे तो पेशेंट ग्रीन टी टैबलेट्स भी ले सकते हैं, ग्रीन टी से और एडेड प्रोटेक्शन मिलेगा because it's an antioxidant.
Right,
Yes
okay, so thank you ma'am, आपने एकदम सरल तरीके से क्लियरली बता दिया क्या क्या प्रोडक्ट है लीवर प्रोटेक्शन के लिए।
जी
आज लीवर डे में हम लोग, हम लोगों को एक अच्छा नॉलेज भी मिल गया दोस्तों कि लीवर के प्रॉब्लम्स और उनके सॉल्यूशंस, और uh, मैं आशा रखता हूं आप सभी ने नोट किए हैं और इस मैसेजेस को, ये वार्ता को, ये uh, मतलब सॉल्यूशन को घर घर में पहुंचाने का जो जिम्मेदारी है ये हम लोगों का है, राइट?
बिल्कुल
सो इसी आशा के साथ uh, अगले सवाल पे जाते हैं मैम।
जी।
ओके, अजय कुमार सोनी जी पूछ रहे हैं डायबिटीज में क्या खाए और क्या सप्लीमेंट्स ले?
ओके, uh, पहले डाइट की बात कर लेते हैं, that's the first part of the question. तो डायबिटीज आपको समझ में आ ही गया होगा कि क्यों होता है।
राइट,
It's because of जब आपके डाइट में बहुत ज्यादा कार्बोहाइड्रेट की मात्रा ज्यादा होती है। कार्बोहाइड्रेट्स यानी कि जो चीज डिफरेंट तरीके के शुगर से मिलती है आपको, राइट? अब जरूरी नहीं कि मैं शुगर की बात कर रही हूँ तो सिर्फ अपनी जो शक्कर है उसकी बात कर रही हूँ।
It can come from anything, it can come from गेहूं का आटा, it can come from rice, it can come from sabudana. तो ये सारे जो आइटम्स हैं ये कार्बोहाइड्रेट वाले फूड्स हैं। अब there are two types of carbohydrates, ये जानना बहुत जरूरी है आपके लिए अगर आप एक डायबिटिक को सलाह दे रहे हैं। इसलिए आप देखोगे मैं जब भी सजेस्ट करती हूँ तो मैं इसमें डाइटरी गाइडलाइंस भी देती हूँ, राइट? सो ताकि थोड़ा बहुत आप एक आइडिया मिल जाए पेशेंट को कि क्या नहीं खाना है, ओके? सो उसमें दो प्रकार के कार्बोहाइड्रेट्स होते हैं, एक होता है सिंपल कार्ब्स और एक होता है कॉम्प्लेक्स कार्ब्स। सिंपल मतलब तुरंत अब्जॉर्ब होने वाला। अगर कोई चीज तुरंत अब्जॉर्ब हो रहा है तो that means वो ब्लड में भी तुरंत आएगा, करेक्ट? बहुत आसानी से वो अब्जॉर्ब हो रहा है, करेक्ट? इसीलिए उसको सिंपल नाम दिया गया है। सरलता से जो कार्बोहाइड्रेट ब्लड में आ जाता है उसको कहते हैं सिंपल शुगर, और वो आपको अवॉइड करना है। तो सिंपल शुगर्स के कुछ एग्जाम्पल्स देती हूँ मैं आपको। White sugar is a simple sugar, जो हम चीनी खाते हैं, जो शक्कर खाते हैं, किचन में जो होता है, चाय में डालते हैं वगैरह वगैरह, मिठाइयों में जो डलती है, so that is simple sugar. Second is white bread, यानी मैदे के, मैदे का जो ब्रेड होता है, जो सैंडविचेस हम खाते हैं वो व्हाइट ब्रेड की खाते हैं। फिर मैदे की रोटी होती है, पाव होता है, ब्रेड होता है, बिस्किट्स होते हैं, बहुत सारे बेकरी आइटम्स होते हैं जो मैदे से बनते हैं, नूडल्स होते हैं, राइट, which is मैदा। सो आपको मैदा का ध्यान रखना है कि आप डायबिटिक को मैदा नहीं दे रहे हैं, ओके? आप व्हाइट शुगर, व्हाइट मैदा एंड व्हाइट राइस, यानी कि जो एकदम चमकीला चावल का दाना आप जो देखते हैं मार्केट में एक होता है, एकदम चमकता है। Why it is, why is it shining? Because वो पूरा पॉलिश किया गया होता है, पूरा उसको पॉलिशिंग से प्रेजेंटेबल, अगेन प्रेजेंटेबिलिटी बढ़ाने के लिए लोग क्या क्या करते हैं, राइट? सो जो हैंडल करता है फूड वो ये सब करता है, बट हमें as a consumer, as a learned consumer and हम अपनी हेल्थ हमारे हाथ में और किसी के हाथ में हमारी हेल्थ नहीं है और देना भी नहीं चाहिए, राइट? सो आप ये ध्यान से देखिए कि आपने व्हाइट कलर का राइस नहीं लिया हुआ है, ओके?
हम्म।
आपके पास बहुत सारे ऑप्शंस है, you have unpolished rice, you have brown rice, you have, आजकल तो रेड राइस भी मिलता है, ब्लैक राइस भी मिलता है, right? So anything that is unpolished, okay? आप देखोगे एक ऐसा चावल का दाना, भले आपको ब्राउन राइस नहीं चाहिए, कोई बात नहीं, ब्राउन राइस को टाइम भी लगता है बनने को, पर आप देखोगे एक ऐसा चावल जो पीले रंग का होता है, अपना देसी चावल ही होता है वो, नॉर्मल जो भी कोलम है, बासमती है, पर एक पीले पीले पीलापन होता है उसके अंदर, व्हाइट नहीं होता है। That is unpolished rice. उसके ऊपर एक पाउडर जैसा लगता है, वो उसी का खुद का जो you know powder होता है, वही है वो। So that is not polished इस तरह से आप पहचान कर सकते हैं okay and of course anything that is starch okay so white starch जैसे पटेटोज हो गया, आलू, ये चार चीजों का आपको ध्यान रखना है व्हाइट चीजों में। किसी ने okay white salt is not an option here because salt में शुगर नहीं होता है so it's out of question किसी ने लिखा था चैट बॉक्स में। So white salt is not हम यहाँ पे वो कंसिडर नहीं कर रहे हैं। हम यहाँ पे ये चार मुख्य चीजें देख रहे हैं जिसके अंदर कार्बोहाइड्रेट्स होता है, जो आपका ब्लड शुगर तुरंत बढ़ाएगा। तो इनको अवॉइड करना है। और इसके जगह पे आपको कंज्यूम करना है कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट जिसको हम कहते हैं डाइटरी फाइबर सो जो चीजों में, खाने की चीजों में डाइटरी फाइबर होता है एनी प्लांट बेस्ड आइटम जो भी आपको सब्जियों से, फलों से या धान्य से मिल रहा है, अनाज से मिल रहा है, वो होता है आपका कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट फॉर एग्जाम्पल जैसे कि मैंने आपको बताया अनपॉलिश्ड राइस अनपॉलिश्ड राइस जो है, उसके अंदर भरपूर मात्रा में फाइबर है, क्योंकि उसको ना पॉलिश किया जाता है, ना कुछ ट्रीट किया जाता है राइट सो वो आपके लिए अच्छा है अगर आपको राइस खाना है। ऐसा नहीं कि डायबिटिक्स राइस नहीं खा सकते, ये बहुत बड़ा मिसकंसेप्शन है। गलत धारणा ना रखे राइस खा सकते हैं बट दो ग्रेन्स को मिक्स ना करें। अगर आप रोटी खा रहे हैं तो सिर्फ रोटी खाइए। मैं डायबिटिक्स के केस में बोल रही हूँ, आम जनता के लिए नहीं बोल रही हूँ। जिनको डायबिटीज का प्रॉब्लम है वो कोई एक कार्बोहाइड्रेट खाए, या तो रोटी या राइस फिर आप देखिए आपका ब्लड शुगर मैनेज भी अच्छे से हो जाएगा ओके एंड फ्रूट्स खाएँ फ्रूट्स कब खाएँ मैं आपको बताती हूँ। फ्रूट्स के अंदर भी फ्रुक्टोज होता है तो ऐसा नहीं कि because उसके अंदर फाइबर है आप कितना भी मर्जी खा सकते हैं डायबिटीज के केस में। फ्रुक्टोज आप कभी भी फ्रूट एक्सरसाइज करने से पहले कंज्यूम करें या दो मील्स के बीच में खाएँ। कभी भी उसको मेन मील का हिस्सा नहीं बनाना है। मैं देखती हूँ बहुत लोगों को लंच के टाइम पे भी आ, कुछ फ्रूट्स खा लेते हैं जैसे वाटरमेलन हो गया मैंगो हो गया ब्लड शुगर बढ़ेगा ओके सो ये गलती ना करें। फ्रूट्स को या तो खाली पेट खाया जाए या फिर एक्सरसाइज करने से पहले ताकि वो यूज हो जाए एनर्जी के लिए ओके और उसके अलावा आपके पास नट्स एंड सीड्स है करधान्य है जैसे कि दाल वगैरह दाल है बीन्स है होल ग्रेन्स है जैसे ओट्स है you have रागी जवार बाजरा ये सारे अनाज है जिसके अंदर फाइबर भरपूर मात्रा में होता है। सो ये कंज्यूम करना है। सो कार्बोहाइड्रेट्स के केस में आपको ये ध्यान रखना है। और अब जो सेकंड
रोटी रोटी अगर रोटी अगर खाना है हमारे मल्टीग्रेन आटा यूज कर सकते हैं।
जी मल्टीग्रेन आटा है एब्सोल्युटली उसके अंदर ओट फाइबर है।
उसमें सारे मिलेट्स और सब कुछ है। जी।
यस मिलेट्स है ओट फाइबर है ब्रान है वीट ब्रान है वो सब ले सकते हैं आप ठीक है? अब जो second part of the question है वो है सप्लीमेंट्स सप्लीमेंट्स डेफिनेटली आपको आप, आप अगर नोटिस कर रहे होंगे जो first part of the question था उससे शुगर बढ़ेगा ही नहीं अगर आप फॉलो करोगे, पर हावेवर अगर आपका ऑलरेडी बढ़ा हुआ है then comes the second part, तब आपको सप्लीमेंट लेने की जरूरत है अलॉन्ग विथ योर मेडिकेशंस। और वो सप्लीमेंट है या तो डायबोकेयर कैप्सूल्स या टैबलेट्स या जूस, तीनों में से कोई एक लीजिए, okay, depending on what is convenient to you. And secondly you can also have either करेला और जामुन टैबलेट्स या करेला जामुन जूस ले सकते हैं आप आफ्टर मील। सो डायबोकेयर बिफोर मील लीजिए, करेला जामुन जूस आफ्टर मील लीजिए। उसके साथ शाम को अगर आपको चाय पीने की आदत है तो एक हर्बल टी है हमारे पास डायबिटिक्स के लिए, वो है, अ, एंटी डायबिटिक टी, तो ये आप इंक्लूड कर सकते हैं। एंड अगर डायबिटीज अनकंट्रोल्ड है, ओके, अनकंट्रोल्ड डायबिटीज है जो कि बहुत वे में प्रेजेंट होता है, uh, the most common two things are, uh, <clears throat> urine में शुगर आना। ओके, अगर यूरिन में शुगर आता है that means आपका डायबिटीज कंट्रोल नहीं है और वो किडनी थ्रेशोल्ड को पार कर चुका है, right? So that is one. So kidney damage हो सकती है उससे। एंड सेकेंड इज आँखों का डैमेज। सो अगर अनकंट्रोल्ड डायबिटीज है तो then you can also include curcumin super advance, जो कि ये डैमेज को रोकने में मदद करेगा, right? So I think it's clear कि लाइफस्टाइल क्या होना चाहिए। और ऑफ कोर्स एक्सरसाइज मैं कैसे भूल सकती हूँ, डाइट की तो बात की मैंने पर एक्सरसाइज की नहीं की। फिजिकल एक्टिविटी इंपॉर्टेंट है, नहीं तो जो भी इंसुलिन आप इतनी मेहनत कर रहे हैं, आप इतना सप्लीमेंट्स ले रहे हैं, सप्लीमेंट का काम है इंसुलिन बढ़ाना, अभी वो इंसुलिन बढ़ जाएगा पर वो यूज नहीं होगा तो मतलब न, मतलब नहीं है ना कोई। तो एक्सरसाइज करिए जिससे इंसुलिन रेजिस्टेंस ना हो और इंसुलिन अच्छे से यूज हो जाए बॉडी।
एकदम एकदम सही मैम।
सो यस,
सो, अ, अजय कुमार सोनी जी, आपको सजेशन का मतलब सजेशन मिल गया, आपके सवालों का जवाब मिल गया। सो, ऐसे ही, और मैं आशा रखता हूँ आपने नोट कर लिया है, ऐसे ही, अ, प्रोडक्ट को दीजिए, उनको लाइफस्टाइल के ऊपर थोड़ा सा, अ, अवेयर कीजिए, तो I think, अ, सही हो जाएँगे जो भी डायबिटीज के पेशेंट्स हैं। So awareness is very important.
right
Uh, Vishwajit Maibam sir, uh, सवाल कर रहे हैं, बीपी लो में क्या-क्या प्रोडक्ट देना है? लो बीपी।
जी, बीपी लो में आप सीएमडी ड्रॉप्स दे सकते हैं। आप, uh, you can also give active duo tablets and you can give 16 berries juice. ये तीन से स्टार्ट करिए और, uh, इम्प्रूवमेंट डेफिनेटली आएगा। अगर आपको प्रोटीन इंक्लूड करना है तो प्रोटीन के लिए we have plant protein powder, we have whey protein powder, depending उनके बॉडी को क्या सूट हो रहा है। So some people are genetically, uh, very sensitive to lactose, तो जो मिल्क सेंसिटिविटी जिसको हम कहते हैं, सो उनके केस में आप प्लांट प्रोटीन पाउडर दे सकते हैं। सो उससे थोड़ा सा आपका, अ, ब्लड प्रेशर में इम्प्रूवमेंट आएगा।
जी।
यस
एंड अच्छा खाना।
अच्छा खाना ऑफ कोर्स ऑफ कोर्स
<laughs> एकदम। सो uh, खाना तो अच्छा खाना चाहिए मतलब भरपेट एंड हेल्दी फूड्स इंटेक कीजिए। सो uh, और एक सवाल है नीलमणि जी पूछ रहे हैं मेमोरी लॉस में क्या देना चाहिए?
ओके मेमोरी लॉस में मेमो प्लस कैप्सूल दीजिए एंड जिनसेंग टैबलेट्स दीजिए। ये दो मुख्य प्रोडक्ट्स है आपके, ये प्रोडक्ट्स ये प्रॉब्लम के लिए सॉरी एंड उसके अलावा आप मेमोरी लॉस के लिए मेमो प्लस में वैसे ब्राह्मी तो आ ही जाएगा तो मैं अलग से नहीं रेकमेंड कर रही हूँ। So Memo plus and ginseng उसके अलावा आप एडवांस एस्पल्स जूस दीजिए, जो कि ब्रेन के ऊपर एक एंटीऑक्सीडेंट इफ़ेक्ट रखेगा right so yes these three are enough yes yes
Enough enough okay thank you ma'am so Manoj Kumar ji पूछ रहे हैं पुराना खांसी में कौन सा प्रोडक्ट दे सकते हैं?
ओके अगर खांसी पुरानी है, बहुत समय से है, नहीं जा रही है तो आप अगर I don't know if it's wet और ड्राई कफ तो हमारे पास दो ऐसे कफ सिरप्स है। अगर वेट uh, कफ है तो आप हनी रस दीजिए मतलब बलगम आ रहा है अगर तो हनी रस दीजिए। अगर सूखी खांसी है तो तुलसी कफ सिरप दे सकते हैं। उसके अलावा तुलसी करक्यूमिन ड्रॉप्स है, वो दे सकते हैं। करक्यूमिन भी सूद करेगा आपके लंग्स को। एंड यष्टि मधु टैबलेट्स दे सकते हैं, जो कि लंग्स के लिए बहुत ही पावरफुल हर्ब है राइट सो I think चार प्रोडक्ट्स मैंने आपको, नहीं, दो, तीन प्रोडक्ट्स रिकमेंड किए। एक मेन प्रोडक्ट है कफ सिरप एंड उसके अलावा इम्यूनिटी बूस्ट करने के लिए tulsi curcumin and you have Yashti Madhu tablets.
एकदम मैम। सो uh, एक सवाल आया है चैंपियंस टीम इंडिया नाम का। आपने uh, नाम इधर मेंशन नहीं किया। ओके, तो uh, उनका कहना है ये अठारह उन्नीस साल की एक लड़की है जिनको पहली पीरियड ठीक ठाक हो रही थी लेकिन उसका कहना है कि वो जब से सर्वाविट और ब्राह्मी यूज़ कर रही है उनका फ्लो ज़्यादा हो रही है और पेन भी ज़्यादा हो रही है।
Okay no the two are not related Brahmi से कभी भी ब्लड फ्लो नहीं बढ़ेगा ब्लड सर्कुलेशन इंप्रूव ज़रूर होगा।
Exactly so
तो जैसे कि वैरिकोज वेन्स में हम इसीलिए ब्राह्मी देते हैं कि ब्लड सर्कुलेशन इंप्रूव हो। ब्लड फ्लो नहीं बढ़ेगा स्पेशली ब्राह्मी से तो बिल्कुल नहीं। एंड दूसरा आपने क्या बोला सर्वाविट एच बताया उन्होंने या सिरप बताया?
Cervavit H
H that is again uh, a combination of wheatgrass, curcumin, moringa and all that. So उससे भी कभी कोई इशू नहीं होगा। ये अगर हो रहा है ब्लीडिंग अगर ज़्यादा हो रही है that means कुछ गड़बड़ है ओवरीज में, या तो फिर एंडोमेट्रियल जो यूट्रस के लाइनिंग में। तो बिना रिपोर्ट के I will not be able to tell कि ये क्यों हो रहा है।
exactly.
तो अगर आप चाहें, आप उनको सही प्रोडक्ट दे जिनका भी ये सवाल है, मुझे नाम याद नहीं है।
Please give Womicare F okay Womicare F syrup दीजिए उनको। ब्राह्मी और I don't know why it was given वो क्यों दिया गया था मुझे नहीं पता। uh, ब्राह्मी और सर्वाविट एच सर्वाविट एच कंटिन्यू रखिए। ब्राह्मी इस प्रोडक्ट के रिले इस प्रॉब्लम के रिलेटेड ही नहीं है। सो इसको आप डिसकंटिन्यू करिए और उसके लिए जो मेन प्रोडक्ट है ब्लीडिंग इश्यूज के लिए uh, उसके लिए आप वोमिकेयर एफ सिरप दीजिए and stay in touch with me और मुझे बताते रहिए क्या प्रोग्रेस है उनका। ठीक है सर?
एकदम एकदम सही।
या
सो कहाँ गया? Okay, champions team India.
Okay
तो चैंपियंस टीम इंडिया जी, आपका सवाल ये था और सॉल्यूशन भी ये था। एग्जैक्टली। सो मैम जैसे कहा, मैं हंड्रेड परसेंट एग्री करता हूँ कि सर्विट एच और ब्राह्मी ये दो जो टैबलेट आपने बताए, इसके साथ ये फ्लो बढ़ जाने का कोई भी रिलेशन नहीं है, क्योंकि एक तो मल्टीविटामिन मल्टीमिनरल प्रोडक्ट है और एक के साथ ब्रेन कनेक्टेड है, ब्लड सर्कुलेशन कनेक्टेड है।
या
सो, ये नहीं है। तो उनको तो जैसे ही आ, आ, उनका उम्र बढ़ रहा है, सो I think ovary में ये यूटेरस के लाइनिंग में कुछ प्रॉब्लम आ गई है।
हम्म हम्म
सो बेटर है एक डॉक्टर कंसल्ट करके आप पहले उनका रिपोर्ट बनाइए, सोनोग्राफी करवाइए, then हम लोगों के साथ संपर्क कीजिए, या फिर आप डायरेक्टली उनको प्रोडक्ट दे सकते हैं, जैसे मैम ने कहा ओमिकेयर एफ, जो हमारे यूटेरस को uh, स्वस्थ रखेगा, उनका ख्याल रखेगा, तो ये प्रॉब्लम हम लोग
जी। क्योंकि ये मुझे ऐसे भी लग रहा है ना फाइब्रॉइड्स या एंडोमेट्रियोसिस के कारण हुआ है।
फाइब्रॉइड्स एग्जैक्टली मुझे भी लग रहा है fibroids क्या सम exact exact
सो it's कारण जानना जरूरी है। जब कोई जब शरीर के साथ कुछ गड़बड़ है ना तो उसको always get it checked. So उसका हमेशा चेक करना बहुत जरूरी है, right?
exactly. Okay, so next हम लोग जाते हैं, टाइम uh, भी बहुत ही क्लोज आ गया है समाप्त करने का। सो, और कोई सवाल अभी मत कीजिए because और सवाल हम लोग ले नहीं पाएँगे। यस रवि आनंद जी आपके पास आएँगे, uh, मैंने ख्याल किया है आपको, uh, जरूर आएँगे। पहले झटाक से कुछ सवालों का आंसर ले लेते हैं, राइट। सो तमर एम सांगमा जी का, का सवाल है, ऑफन स्टोमक पेन होती है, उसके लिए क्या सप्लीमेंट यूज कर सकते हैं या दे सकते हैं?
Okay, it could be gas pain, gas के रिलेटेड हो, होगा या I think indigestion हो सकता है।
तो बहुत कुछ हो सकती है।
हाँ, इंडाइजेशन भी हो सकता है। So one common product is well digest syrup. Well digest syrup दीजिए, उसमें अजवाइन है, उसमें इलायची है, I mean ginger है, बहुत सारे हर्ब्स है जो पाचन सही करेंगे। वेल डाइजेस्ट सिरप दीजिए खाना खाने के पंद्रह मिनट बाद। ओके, एंड आप दीजिए fennel seed drops.
हम्म
Fennel seed drops से एक्सेस वात जो होता है बॉडी के अंदर, एक्सेस वायु जो होता है, वायु निकल जाएगा and by the help of burps of farts, and वो निकल जाएगा तो फिर स्टमक पेन भी आपका ठीक हो जाएगा। So well digest syrup and fennel seed drops.
Right.
सो अवनीश कुमार जी बोल रहे हैं पेट कम करने के लिए S Pulse, noni juice, green tea, slimming tea, slimming tablet, Fatolin tablet, kulfi shake, क्या ठीक है?
हम्म हम्म फैटोलिन टैबलेट्स ठीक है। Sorry, I am just taking out my charger. Fatolin tablets ठीक है, सारवा स्लिम केयर भी दे सकते हैं आप। एंड मील रिप्लेसमेंट शेक का मतलब मतलब वो जो कुल, कुल्फी फ्लेवर उन्होंने बोला वो I think सारवा फिट है ना अपना, राइट?
जी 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 जी
सारवा फिट भी दे सकते हैं बिल्कुल। You are doing right, you have to give the same products, कुछ इसमें चेंज नहीं आएगा।
जी पहले से आपने सुना है मैम, एस्पल्स भी दे रहे हैं, नोनी भी दे रहे हैं, ग्रीन टी भी दे रहे हैं, स्लिमिंग टी भी दे रहे हैं, स्लिमिंग टैबलेट भी दे रहे हैं, फैटोलिन टैबलेट भी दे रहे हैं, उसके साथ न्यूट्रिशनल शेक दे रहे हैं।
बहुत ज्यादा, ओके, सो बहुत ज्यादा प्रोडक्ट्स है, बहुत ज्यादा प्रोडक्ट्स है।
बहुत ज्यादा, बहुत ज्यादा प्रोडक्ट है।
सो इसको जीरो डाउन कर दीजिए, चार प्रोडक्ट्स दीजिए इफेक्टिव। फैटोलिन तो डेफिनेटली अगर स्पॉट रिडक्शन आपको करना है तो फैटोलिन तो बनता है। सारवा स्लिम केयर जूस दीजिए, पर अभी अगर वो क्या दे रहे हैं, हेल्दी स्लिमिंग टैबलेट्स दे रहे हैं ना, हाँ हाँ, तो वो कंटिन्यू रखिए।
जी जी जी
ये तो या तो स्लिम केयर जूस या हेल्दी स्लिमिंग टैबलेट, दोनों में से कोई एक। तो वो स्लिमिंग टैबलेट दे रहे हैं तो वो दे कंटिन्यू रखिए। आपको इसके साथ you can give meal replacement, पर meal replacement I don't know if he is using in the right way, तो आपको खाना नहीं खाना है जब आप वो शेक पीते हैं।
जी
So it's called meal replacement shake, Sarva fit.
Ji kulfi shake आपने लिखा है, kulfi shake.
Yes Yes. Hmm so जो कुल्फी फ्लेवर का जो आप शेक ले रहे हैं that is called meal replacement shake, okay. तो आप डिनर के जगह पे अगर वो ले रहे हैं तो डिनर नहीं खाना है फिर, सो, नहीं तो क्या होगा, एडिशनल कैलोरीज ऐड होगी, because ये बनाया ही इसी तरह से गया है कि वो पूरा का पूरा एक मील रिप्लेस कर देता है और आपको वो जरूरी कैलोरीज और जरूरी न्यूट्रिएंट्स दे देता है। So you don't have to take another serving of, I mean you don't have to take another meal, right? So dinner के जगह पे आप सारवा फिट दीजिए, not as an addition to the existing meals, right? So yes.
exactly. और इ, इ, इसी संदर्भ में एक चीज मुझे याद आ गया। अ, अक्सर घर में क्या होता है, मतलब लोग, मतलब बहुत सारे लोग जब बोलते हैं सर शेक पी रहा हूँ लेकिन ये तो दो किलो वजन बढ़ गया मेरा, ठीक।
हम्म
तो अ, जब पूछता हूँ कि क्या भाई क्या कुछ खा रहे हो, तुम्हें तो डिनर मना किया था, तो तुम डिनर ले रहे हो? नहीं सर मैं डिनर एकदम नहीं ले रहा हूँ। अच्छा तो फिर क्या कर रहे हो? अ, नहीं सर वो घर में माँ बोलती है कि तू तो अभी डिनर नहीं कर रहा है तो शाम को दो रोटी ज्यादा ले ले,
ओके,
सात बजे दो रोटी ज्यादा ले ले, ठीक है। तो दो रोटी सात बजे खाती है या चार रोटी सात बजे खा लेती है, आठ बजे खा लेती है, और रात को जैसे ग्यारह बजे डिनर करती है तो वो डिनर नहीं करती है, तो उनको लगता है मैं तो डिनर नहीं कर रहा हूँ, लेकिन आठ बजे चार रोटी जरूर चालू है।
बिल्कुल एक्सेस कैलोरीज हो रही है बॉडी के अंदर।
देखिए दोस्तों, ये नहीं करना है आपको।
जो भी सर्वाफिट शेक कोई भी फ्लेवर का इस्तेमाल कर रहे हैं, क्लियर इंस्ट्रक्शन है शाम को छह बजे के बाद। अगर आप रात को मील रिप्लेस कर रहे हैं, अगर आप डिनर को डिनर रिप्लेस कर रहे हैं, तो शाम को छह बजे के बाद कुछ भी, मतलब एक भी दाना नहीं काटना है दांत से, कुछ भी नहीं खाना है।
राइट
ये क्लियरली आप सुन लीजिए, आप बता दीजिए, ठीक है। आप पानी पी सकती हैं, वो भी थोड़ा सा, क्योंकि शाम के टाइम से उतना ज्यादा पानी भी पीना नहीं है, तो जितना पानी आप पीते हैं पी सकते हैं। जब आप डिनर करते हैं या सोने से पहले वो शेक को जैसे आपको इंस्ट्रक्ट किया गया है कैसे लेना है, तो वैसे ही आपको लेना है, because meal replacement का मतलब ही है जो आपका रेगुलर डिनर से आप मतलब कम से कम साढ़े तीन सौ, चार सौ, पांच सौ कैलोरी ले रहे हैं, उसको रिप्लेस करते हुए हम लोग नब्बे से सौ कैलोरी वो शेक के साथ, वन ग्लास के साथ हम लोग दे रहे हैं, राइट। सो इसको ध्यान में रखिए, जैसे मैम सजेस्ट करती है, जैसे मैं सजेस्ट करता हूँ, इसको ध्यान में रखिए। शाम छह बजे के बाद कुछ खाना नहीं है, कुछ भी खाना नहीं है।
राइट.
और अवनीश जी, आप जो दे रहे हैं बहुत ज्यादा दे रहे हैं, सो इसको थोड़ा सा आप कम कीजिए, या फिर डायरेक्टली आप मैम के साथ संपर्क कर सकते हैं, मेरे साथ संपर्क कर सकते हैं, आपको गाइड गाइडेंस दिया जाएगा।
Yes
ओके, सो ओके, सो अभी रवि आनंद जी बहुत देर से वेट कर रहे हैं, रवि आनंद जी को ले लेते हैं मैम।
जी।
और रवि आनंद जी, आपके पास और हम लोगों के पास और हम सभी के पास समय बहुत कम है, सो जल्दी से। गुड मॉर्निंग,
मैं सर ज्यादा टाइम नहीं लूंगा sir. Good morning sir, good morning.
Good मॉर्निंग.
बोलिए।
बहुत बढ़िया सर, गुड मॉर्निंग को हैप्पी मॉर्निंग बना दिया आप लोगों ने। Thank you so much.
<laughs>
है ना। फर्स्ट ऑफ ऑल मैं रिद्धि मैम के लिए मेरे पास एक कॉम्प्लीमेंट है। I am a huge fan of you ma'am, because of my all network सबके सब डाइटिशियन बन चुके हैं। अभी मैं इस सेशन के अंदर भी मेरे लगभग सत्रह लोग बैठे हुए हैं। और अभी जो सवाल भी था, स- मैं इसको बढ़ा भी रहा हूँ क्योंकि मेरे को जब पता चलता है मंडे टू फ्राइडे आप आते हो तो आपके सेशन में ना एक अलग ही ऊर्जा है मेरी टीम को लेके कि मेरी टीम मतलब सबके सब डॉक्टर बनने की तरफ अग्रसर हो चुके हैं।
Wow. जी।
तो मैंने उनको बोला भी कि नहीं, डाइटिशियन ही रहना है, डॉक्टर नहीं बनना है।
हम्म Absolutely.
जी। Thank you so much ma'am. पहला अवनीश जी पे मैं जब सवाल कर रहे थे तो मेरे को हंसी भी आ रही थी, ये भी मेरे नेटवर्क से हैं। और ये इनसे जब मैं पूछता हूँ कि क्या मतलब अभी अब पेट कम क्यों नहीं हो रहा है, तो ये कह रहे हैं सर इसको बढ़ने दो, जिंदगी में एक ही चीज तो बढ़ रहा है, वो मेरा पेट है, और कुछ नहीं बढ़ रहा है।
<laughs>
तो मेरे को हंसी आ रहा था इस बात पे कि अभी वो क- सवाल आपसे कर रहे हैं कि कम होना चाहिए।
ओके।
ये मैम बहुत ज्यादा एक्सेस फूड मतलब कहते हैं कि ये ज्यादा से ज्यादा ऑयली फूड खाते हैं। मैंने इनको बहुत बार मना किया, बट फिर भी ये खाने पे कंट्रोल नहीं है। शाम को छह बजे के बाद सुभाषिस सर बोल रहे हैं कि नहीं खाना चाहिए, इनका खाना ही छह बजे के बाद मोमोज, चाउमीन, बर्गर सब शुरू होता है।
अवनीश जी, अवनीश जी आपका पोल खुल रहा है, ठीक है, आपका पोल पूरा खुल रहा है।
तो ये खाना <laughs> ये बहुत ज्यादा, ये बहुत ज्यादा। सर पहला सवाल था सर कि अ,
नहीं तो रवि सर, अ, अ, अवनीश जी भी सुन रहे हैं। Avnish ji, you can, uh, just take down my number and, uh, Ravi sir से ले लीजिए अगर आपके पास नहीं है, है ना?
है मैम, है ऑलरेडी है।
हाँ, so please contact me, I will give you, uh, basic guidelines कि क्या करना है क्या नहीं, क्योंकि, uh, ये, uh, भले आज हम हंस रहे हैं बट, uh, वो ब-, बहुत ज्यादा डेंजरस हो सकता है आपके हेल्थ के लिए।
राइट,
सो डोंट do that, मैं आपको गाइड कर दूँगी सो that आप, uh, सही रास्ते पे जाओगे। हम्म? यस
नहीं मैम, है ऑलरेडी है, मेरी टीम से आपके संपर्क में है बिहार से बिपिन जी, बहुत बड़ा टर्नओवर कर रहे हैं आपके माध्यम से।
जी जी हाँ, विपिन जी है।
अविनीश जी के पास भी नंबर है, मध्य प्रदेश से और दो तीन लीडर हैं जिनके पास मेरा नेटवर्क है। ऑलमोस्ट मेरे साढ़े पांच साल के कैरियर में मैं बहुत सारे डाइटिशियन के टच में रहा, एक अच्छे लेवल पे भी हूँ अभी, क्राउन एम्बेसडर के लेवल पे अभी SHPL के अंदर।
अमेजिंग,
पहली कंपनी में भी तक क्राउन था, वेस्टीज में भी, अलग-अलग कंपनीज में। लेकिन यहाँ पे जो सजेशन आप दे रही हैं, जो चैनल पे अभी chat with talk with show लेकर सुभाषिस सर आए हैं, अमेजिंग सेशन है मैम, इसका कोई तोड़ नहीं है एंड हंड्रेड percent इसका रिजल्ट आने वाला है।
thank you so much.
जो लोग अपने टीम को यहाँ पे बिठाएँगे, इसको प्रमोट कितना करते हैं बाकी लोग अपने ग्रुप्स के अंदर मुझे नहीं पता, लेकिन जो लोग खाली बैठे हैं, जो जिनके ग्रुप में भी महिलाएँ हैं खासतौर पे, उनको हंड्रेड परसेंट प्रमोट करना चाहिए।
जी
आपको इतना ज्यादा फायदा मिलेगा कि जो लोग अपनी सिर्फ कंसिस्टेंसी कर रहे हैं ना, वो भी कम से कम दस बारह घरों में जाके प्रोस्टेट की प्रॉब्लम की और गैस एसिडिटी की फूड सप्लीमेंट दे देंगे।
राइट
पहला सवाल था मैम मेरा आज का, एक अ, मेरी टीम में है, उनको पोलराइसिस बहुत ज्यादा हथेली में हो गया है।
जी
अब वो इतना परेशान है क्योंकि वो एक गनमैन है, मतलब बिहार पुलिस के जवान है, तो हाथों में उनका हो रखा है, तो वो पकड़ना ही मजबूरी भी है।
ओ
अब वो चाहते हैं कि मतलब एज सुन एज पॉसिबल, तो मैंने तो उनको बोला कि डॉक्टर से लीजिए आप प्रिस्क्रिप्शन, ज्यादा अच्छा रहेगा, बट फिर भी नहीं सर कि I can prefer कि फूड सप्लीमेंट अगर खाएँ तो ज्यादा अच्छा रहेगा, तो क्या दे सकते हैं उनको?
बिल्कुल बिल्कुल। डू यू मीन सोराइसिस? क्या बोला आपने? सोराइसिस की बात कर रहे हैं आप?
जी जी, सोराइसिस। जी जी जी।
हाँ, ओके ओके। सो आप इनको डेफिनेटली अप्लाई करने के लिए एलोवेरा जेल दीजिए अपना, जो, अ, अभी एक नए लुक में आया है, वो, अ, एलो लीफ के लुक में आया है, राइट?
जी, बहुत स्टाइलिश है। जी जी, देखा ma'am.
यस यस, वो aloe vera leaf के पर्सनल केयर प्रोडक्ट है ये।
personal, पर्सनल केयर प्रोडक्ट की बात कर रहे हैं।
ओके, ये एक ऐसा प्रोडक्ट है जो मैं बोल रही हूँ वो पर्सनल केयर प्रोडक्ट है, ठीक है। सो एलोवेरा जेल, जेल का बहुत अच्छा रिजल्ट दिखता है सोराइसिस के पेशेंट्स में। ये अप्लाई करना है हथेली में, ठीक है, और उसको अ-, अपने आप अब्जॉर्ब होने दीजिए, उसको ज्यादा रब नहीं करना है, अप्लाई करके छोड़ दीजिए।
जी।
रात को सोने के टाइम भी कर सकते हैं, और अगर कुछ काम नहीं है तभी भी आप लगा कर रख सकते हैं। So that will help you to heal the scars of psoriasis. Okay, and secondly consume करने के लिए आप उनको दीजिए, अम, स्पिरुलिना कैप्सूल्स मेन है यहाँ पर, क्योंकि स्पिरुलिना हेल्प करता है सोराइसिस को कम करने में।
ओके, सेकेंडली गैनोडर्मा, ये दो होने ही चाहिए आपके रेजिम में, एक है गैनोडर्मा, एक है स्पिरुलिना। सो गैनोडर्मा आप आफ्टर दीजिए, सॉरी गैनोडर्मा आप बिफोर दीजिए, before meals, and spirulina after meals दीजिए, दिन में दो बार।
दो टाइम मैम।
हाँ दो बार, दो टाइम, यस।
और एडिशनल अमला वगैरह, एलोवेरा जूस वगैरह ऐड कर सकते
ओके, हाँ आंवला की, आंवला की जरूरत नहीं है। आप सोराइसिस है सो आप इनको सीबकथॉर्न विद करक्यूमिन दीजिए मॉर्निंग में, मॉर्निंग में सबसे पहले, हम्म, because omega is very important.
करक्यूमिन, ये भी दो टाइम, सुबह शाम या सिर्फ मॉर्निंग?
एक, एक बार दीजिए, एक बार दीजिए, एक बार सीबकथॉर्न विद करक्यूमिन दीजिए और लंच के इमीडिएटली बाद आप fish oil, fish oil soft gel दीजिए।
एक इनफ है फिश ऑयल।
या because you are also giving sea buckthorn ना, तो ओमेगा दो सोर्सेज से मिल रहा है उनको, so that's why fish oil is always to be given one in a day, not मतलब, uh, इस केस में, skin case, Yes yes, उसमें भी ओमेगा है, राइट।
सी बकथॉर्न में भी है omega three six seven nine. प्रोस्टो में एक द-, दिया था आपके साथ सजेशन लेके, उनको बहुत अच्छा रिजल्ट तो आया है, लेकिन अभी सत्रह अठारह दिन में रिजल्ट आ गया था उनको। अभी उनको दो दिन से शायद वहां पे दर्द हो रहा था, तो बोले कि मेरे को पेन हो रहा है, तो मैंने वेल डाइजेस्टिव उनको सजेस्ट किया, उससे आराम मिला।
ओके
तो मैं ये जानना चाह रहा था कि उनको दर्द हुआ क्यों ऐसे।
ओके, सो then अगर वेल डाइजेस्ट से आराम मिला so that's more of gas pain, it's not prostate pain.
Okay, तो
अगर वेल डाइजेस्ट से आराम मिला है that means आप समझ सकते हैं कि वो गैस का पेन था, क्योंकि गैस ट्रैवल करता है बॉडी में, है ना, गैस का नेचर ही होता है कि वो ऊपर की तरफ या नीचे की तरफ ट्रैवल करेगा, right.
जी जी
So it, it might be a gas pain, तो आप वेल डाइजेस्ट कंटिन्यू करिए या फेनल सीड ड्रॉप्स दे सकते हैं अगर ज्यादा हो गया तो, ठीक है
ओके। एक सवाल ऐसे पूछ लिया है किसी ने, मेमोरी लॉस के लिए आपने मेमो प्लस, एस्पल्स और जिनसिंग बताया तीन, इसके अलावा एडिशनल कोई प्रोडक्ट, क्योंकि लगभग मोर देन फिफ्टीन ईयर्स है, चौदह पंद्रह साल से है और तेईस साल का लड़का है सर, तो ज-, रिकवरी भी करना चाहता है।
जी। जिनसेंग जी।
ऑलमोस्ट उन्होंने दिखाया भी है दो तीन जगह, लेकिन फिर अभी कोई ज्यादा रिजल्ट नहीं आया है, तो एडिशनल प्रोडक्ट और कोई ऐड कर सकते?
बट, uh, बट ये क्यों हो रहा है, can you tell me a little bit? ये क्यों तेईस साल का लड़का है तो ये अल्जाइमर्स तो नहीं होगा डेफिनेटली, ये क्यों हो रहा है उनको मेमोरी लॉस?
मतलब वो सोचने को बैठता, थिंक करने बैठा है तो बैठा है, ज्यादा चीजें ज्यादा देर तक याद नहीं रहती।
ये क्या बचपन से ऐसे हैं वो?
नहीं, बचपन से हाँ कह सकते हैं सर, पाँच छह साल की उम्र से, मतलब जब उनको समझने की सक-, मतलब समझना सोचना शुरू किया तब से वैसा है कि मतलब चीजों को दस मिनट पांच मिनट में भूल जाना।
ओके ओके ठीक है, तो शायद इनको ये बचपन से ही इश्यू है, तो give, give him cow colostrum.
बोलने पे अंडरस्टैंड करते हैं मैम, बोलने पे अंडरस्टैंड करते हैं, हाँ दो तीन मिनट तक याद रहता है।
ओके, गिव हिम काउ कोलेस्ट्रॉम, हाँ ठीक है, काउ कोलेस्ट्रॉम है ना अपना टैबलेट्स, ओके, इसके अंदर जो एंटीबॉडीज मिलेगी उनको वो ये इससे फाइट करेगी, ठीक है।
जी।
सो काउ कोलेस्ट्रॉम दीजिए। एंड बाकी को तो मैंने आपको तो बताया था जिनसेंग और मेमो प्लस, राइट, ये मेन प्रोडक्ट्स है। काउ कोलेस्ट्रॉम सपोर्टिव प्रोडक्ट है और ओमेगा दे दीजिए, फिश ऑयल ओमेगा। आप क्रिल ब्लेंड भी दे सकते हैं अगर fish oil, fish oil omega या क्रिल ब्लेंड में से कोई एक दीजिए, और कुछ जरूरत नहीं है अगर बहुत ऐसा लगता है।
और कुछ इसमें ऐड कर सकते हैं?
और हाँ, इनके डाइट, हाँ ठीक है, दे सकते हैं आप।
ज्यादा बेटर फिश ओमेगा
और डाइट में आलमंड्स एंड वॉलनट्स,
डाइट जैसे
आलमंड, बादाम और अखरोट इंक्लूड करिए।
बादाम,
भिगो के खाना है, रात को भिगोइए एक कटोरी पानी में, तीन तीन अखरोट और चार पांच बादाम, ठीक है। और सुबह में खा खाना है ये खाली पेट, that's it.
ठीक है मैम। लो बीपी में मैम आपने एक sixteen berry juice, CMD drop, plant protein powder additional और एक और प्रोडक्ट बताया था आपने, कुछ मेरे से मिस हो गया, एक बार पार्डन करेंगे।
CMD drops, 16 berries, active duo tablets, active duo,
Juice, active DO.
yes,
Thank you so much ma'am, मेरा इतना ही था।
welcome
ठीक है रवि जी, आपको आंसर मिल गया।
Most welcome ma'am, thank you so much.
Thank you, thank you and uh, सभी को thank you. जितने सारे लोग आज हम लोगों को सुने, एक uh, बहुत ही अच्छे दिन था, वर्ल्ड लीवर डे, और लीवर के ऊपर बहुत सारे चर्चा हम लोगों ने किया। लीवर के ऊपर प्रोडक्ट्स के बारे में हम लोगों ने चर्चा किया, बहुत सारे सवालों के ऊपर हम लोगों ने चर्चा किया। और uh, सबको रिक्वेस्ट करूंगा कि आज से जो भी, मतलब अभी से जो भी ये सारे एपिसोड्स में आप लोग आने वाले हैं तो नोटबुक और पेन जरूर रखिएगा, because Ravi ji अगर कोई सवाल पूछ रहा है तो वो रवि जी के लिए सिर्फ नहीं है, ये आप सभी के लिए है, राइट।
जी
सो, uh, हर एक सवाल को नोट डाउन करना और उसका जवाब लिख के रखना, तो आपके सजेशन में भी ये बहुत ही हेल्पफुल होगा। सो, आज टाइम तो हो ही चुका है और क्योंकि बहुत सारा शेड्यूल्स हम लोगों का भी है। जी मैम,
सर, वही मैं कह रही थी कि जिनके क्वेश्चंस रह गए हैं वो वापस मंडे को हम मिलने ही वाले हैं।
एग्जैक्टली सो तो आ, मैं वही कहने वाला था कि मंडे को भी हम लोग आ रहे हैं 11 बजे, तो जो लोगों का सवाल रह गया आज, आप जरूर मंडे को करिए, या फिर कल तक ये वीडियो भी यूट्यूब में आ जाएगा। मैं पर्सनली यूट्यूब के जो भी वीडियो अपलोड होता है, स्पेशली अभी आस्क the expert ये चैट शो का वीडियो अपलोड होता है, मैं पर्सनली उसको विजिट करता हूं एंड कमेंट्स को देखता हूँ एंड उधर रिप्लाई भी कर दे रहा हूँ। सो रिद्धि मैम भी ऐसे कर देंगे, हम दोनों मिलके कमेंट्स को देखेंगे और उधर रिप्लाई कर देंगे।
या जी जी
सो डोंट वरी, आप ये वीडियो जब आ जाएगा आप उधर भी कमेंट कर सकते हैं तो आपको रिप्लाई मिल जाएगा। आ, हम दोनों का नंबर्स भी आप लोगों के पास है शायद, अगर नहीं है तो अपने अपने लीडर से भी संपर्क कर सकते हैं, लीडर से आप दोनों का नंबर ले सकते हैं और कॉल या व्हाट्सएप कर सकते हैं ऑफिशियल टाइम पे, तो आपको एक पर्सनल कस्टमाइज सजेशन भी मिल जाएगा। Okay, so thank you Riddhi ma'am, already उनका नंबर दे दिया है।
मोस्ट welcome sir ji
सो ji, so thank you so much सभी का, हम लोगों को ऐसे इंस्पिरेशन uh, देने के लिए, इंस्पायर करने के लिए। तो और भी uh, नए कुछ टॉपिक के साथ और भी नए कुछ क्वेश्चंस के साथ हम लोग वापस आ रहे हैं सोमवार ठीक सुबह 11 बजे। इसी जूम लिंक को क्लिक करते हुए आप लोगों को एंटर करना है। बहुत सारे लोगों को लेके आइए, एक साथ मिलके सीखते हैं, आप भी सीखेंगे, हम लोग भी सीखेंगे और एक साथ डिस्कशन करते हैं तो सर्वश्री आगे बढ़ेगा। Okay, so thank you so much Riddhi ma'am.
thank you so much sir, thank you,
आज जी आज इधर ही समाप्त करते हैं। मुलाकात हो रहा है सोमवार ठीक 11 बजे। तब तक के लिए स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, सर्वश्री के साथ रहिए, सर्वश्री को फैलाते रहिए और सभी मिलके कहते रहिए जय Sarvashri. Okay, wish you all the best, thank you.
bye.